दोस्तों, जो किसी पर्सन के जो लिप्स होते हैं आ, उनमें बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जो कई सारी बीमारियों को दर्शाती हैं। जैसा कि आपने अनुभव किया होगा कि जो Lip का कलर है, वैसे तो वो स्किन के अकॉर्डिंगली होता है बहुत सारे लोगों में, लेकिन नॉर्मली यदि हम देखें तो वो कुछ पिंकिश होता है। यदि Lip का कलर पिंकिश से पेल की तरफ जा रहा है और ओवरऑल पेल हो रहा है पेशेंट, तो वो ये शो करता है कि इसमें एनीमिया है, यानी कि ब्लड की कमी है। तो एनीमिक कंडीशन में जो Lip का कलर है वो पेल हो जाता है। और यदि ऑक्सीजन की कमी हो जाती है सडनली और या कोई पॉइजन जैसे दिया जाता है, तो यहाँ पे ब्लूइश कलर हो जाता है, जिसको हम साइनोसिस कहते हैं। वो लिप्स पे बहुत ही पर्टिकुलरली विजिबल होती है। इसी के साथ साथ कई बार जैसे आपने देखा होगा कि जो एंगल्स होते हैं यहाँ पे Lip के दोनों कॉर्नर पे, यहाँ पे बहुत सारे लोगों को क्रैक्स हो जाते हैं, बहुत क्रॉनिक एक छोटा सा अल्सर फॉर्मेशन हो जाता है। तो ये तो विटामिन बी की डेफिशिएंसी के कारण से होता है। और दूसरा इसको हम एंगुलर स्टोमेटाइटिस कहते हैं, जो एंगल हैं माउथ के, यहाँ पे इन्फ्लामेशन हो जाना या आ, कट लग जाना, ये सब। दूसरा आपने देखा होगा कि जब भी बहुत एक्सट्रीम कोल्ड वेदर होता है तो Lip जो है वो क्रैक होने शुरू हो जाते हैं, तो उनका जो लुब्रिकेशन है वो कम होना शुरू हो जाता है ऐसी कंडीशन में, या बहुत हॉट वेदर हो या डिहाइड्रेशन की कंडीशन में, फीवर की कंडीशन में लीवर जो है वो, Lip जो है वो ड्राई हो जाते हैं बेसिकली। साथ ही साथ बहुत सारे जो कॉस्मेटिक यूज किए जाते हैं लिप्स के ऊपर, लिपस्टिक्स डिफरेंट टाइप की जो सिंथेटिक हैं या जो लिप बाम भी हैं बहुत सारे, लिप गार्ड जिसको हम कहते हैं, उनकी वजह से भी कई बार बहुत सारी एलर्जिक रिएक्शंस देखने को मिलती हैं। एक चीज़ आपने अक्सर नोट की होगी कि कई बार जैसे कोई बहुत किसी चीज़ से एलर्जिक रेस्पॉन्स आता है तो कोई मेडिसिन ली या कोई ऐसा फूड लिया जिससे सीवियर एलर्जी हो गई, तो क्या होता है कि सबसे पहला प्रभाव जो है वो आंखों के चारों तरफ और लिप्स पे आता है। Lip पे बहुत तेज़ इचिंग होती है और ये पूरे स्वेल कर जाते हैं। तो इस कंडीशन को एंजियोन्यूरोटिक ओडिमा कहते हैं और ये है टॉक्सिक या किसी भी एलर्जिक रिएक्शंस के कारण से होता है, हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शन है बेसिकली। के केस में यहाँ पे स्वेलिंग आ सकती है, या जो पेशेंट एक्रोमिगेलिक होते हैं, एक्रोमिगेली मतलब जिनमें पिट्यूटरी ग्लैंड का हाइपर सिक्रीशन होता है, तो उनके हाथ भी बहुत लंबे लंबे हो जाते हैं, फेस भी बहुत लंबा होता है और उनके होंठ भी उसी अनुपात में लंबे होते हैं, जैसे आपने देखा होगा खली को।
तो एक्रोमिकलिक कंडीशन में हो जाते हैं। हर्पीज़ में यहाँ पे जो लेबियल हर्पीज़ होती है उसमें भी स्वेलिंग आ जाया करती है। तो ये कंडीशंस कुछ होती है। बच्चों में मोनिलियल इन्फेक्शन की वजह से भी लिप्स में ये समस्याएं उत्पन्न हो जाती है। तो इस प्रकार से ये कुछ ऐसी डिजीज़ हैं जो Lip के साथ एसोसिएटेड होती है। Thank you very much.